पुत्राखंड के सुल्तानपुर पट्टी काशिपूर थाना आईटी आई पुलिस द्वारा दो बाइक चोडों के कबजे से छेचोरी की बाइक बरामत की गए जिसका खुलासा सीओ अनुशा बडोला ने करते हुए बताया कि 14 जून को सरोज सिंग पुत्र गनेश सिंग निवासी बलमगड ठाकुर द्वारा जनपत मुरादाबाद ने तहरीर दे कर बताया था कि उनकी बाइक को महुआ खेडा गंज से किसी अग्यात चोर द्वारा चोरी कर लिया गया है 15 जून को रोहित पुत्र पुत्तल निवासी हरपुरा थाना आईटी आई का अशिपूर ने बताया था कि उनकी बाइक को भारत गैस एजनसी महुआ खेडा गंज के पास से चोरी कर लिया गया है उक्तवाहन चोरी की घटनाओं के आधार पर थाना आईटी आई प्रभारी निरिक्षक प्रवील सिंग कोशियारी द्वारा चतकाल प्रभाव से मुकत्मादर्ज करते हुए थाना आईटी आई छेत रंतर गत लगातार हो रही चोरी से संबंदित घटनाओं का अनावरण स्पी डॉक्टर मजुनात टीसी की आदेश पर स्पी अभे सिंग तथा सीयो अनुशा बडोला के निर्देशन वापरेवेक्षन में प्रभारी निरिक्षक थाना आई टी आई प्रवील सिंग कोशियारी द्वारा एसाई अनिलुपाध्याय एवं एसाई सोमवीर सिंग के लेतरत में पुलिस टीम का गठन किया गया पुलिस टीम के द्वारा वाहन चेकिंग के दौरां दो अभ्योक्तगर्ण अनोज उर्फ अनोज शर्मा 42 वर्ष पुत्र हरियों तथा अंकित 24 वर्ष पुत्र रमेश निवासी ग्राम देवीपूर थाना भोचपूर जनपन मु अभ्योक्तगर्ण मिलकर वाहन चोरी की घटनाओं को अंजाम देते थे उक्तो दोनू अभ्योक्तों का गैंग उतरप्रदेश उतराखंड में सक्री हैं इनके द्वारा बॉर्डर में लगने वाले थाना चौकी छेत्र से घटनाओं को अंजाम दिया जाता है इसमें कहीं दिनों से सुचना आ रही थी कि कुछ मोटर साइकर्ण चोड़ी जा रही थी रेगिलर ली तो हम लोगों ने इसमें चेकिंग के थूर और रेगिलों जो हमारी मोटर वेहिकल आपक्ता हम चलान वगरा करते हैं तो उसमें हमें दो संदिक का पता चला तो दोनों जो है वो इसी एरिया में आइटिया काशुपर और यूपी साइड़ी थोड़े आक्टर हैं और यह लोग मोटर साइकल उठाने के काम करते हैं बेसिक लिए एक ऐसी की रखते हैं अपने बास जिससे जो कोई भी बाइक है किसी भी ब्राण की वो यूजुली खल जाती है त इन दोनों को हम लोग ने अरेस्ट कर लिया और यूजुली जाती है कि हमें कोई वो मिली नहीं है दो एफ़ार ज़रूर में आइटिया की अभी इसी साल की इसके अलाव पुराना गए कोई क्रिमिलिस्ट्री होगा तो वह हम सर्च करते हैं देखती रहिए डीबी भारती समचार नजर हर खबर पर